कि नमस्कार दोस्तों मैं मृतुंजय आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल सकिक परामर्स में और देखिए बैंकिंग के छेत्र में काफी चीज़े आगे बढ़ गी हैं पहले हम लोग घरे काम के लिए बैंक पे डिपेंड होते थे पैसा निकालना या पैसा जमा करना बहु हम लोगे देखा है कि बैंक की तरफ से बहुत सारी फैसिलिटीज आ रही है जैसे एटियम भी उसमें सबसे यूनिक है और सबसे जादा लोग अभी एटियम यूज़ कर रहे हैं मगर मान लिजे कि आप इस तरीके से एटियम से अपना पैसा निकालते हैं हर एक लोगों को पैसा निकालते हैं और इसमें देखिए बहुत सारा पुराना नोट भी है जो निकलता है एटियम से अगर मांग लिजे आपके सामने एटियम से आपने कोई नोट निकाला और उसमें कटा हो फटा हो या पुराना इस तरीके से हो जो आपको लग रहा है कि नहीं चल बहुत सारे लोग हैं जो मार्केट में कमिशन पर दे के पैसे को बदल लेते हैं यानि जो मनी एक्सचेंजर है दस रुपे बीस रुपे काटके वो उनको पैसा दे देता है मगर गौर्नमेंट का तो रून कुछ और है कि आप चाहें तो अपने बैंक में भी जाके उस पैस को बदल सकते हैं मगर जैसे या बैंक में जाएगा तो बैंक मेंजर या बैंक के जो एंप्लोई हैं वह आपको इंटेटेड नहीं करते हैं मैक्सिम्म केस में होता है कि वो मना कर देते हैं कि अभी हमें बहुत काम है अभी हम यह काम को नहीं कर सकते आप कल आई ये पर सवा अगर मामी जिया आप ATM σου पे पैजा निकाल रहा है और उस पैसे में पैसे में कटा फटा नोट आपको मिल जाए, सबसे पहले तो आपको काम करना है कि जो भी आप पैसे को निकाल दिए। प्लस जो ATM से जो slip ले रहे हैं जो निकलता है पेमेंट निकलने के बाद वो रिजिप आप ले दीजिए और उससे क्या होता है कि प्रूप होता है कि हाँ आपने इस समय में पैसा निकाला था और अगर मान लेजिए आप बाइडिफॉल्ट स्लिप नहीं निकला तो मैसेज कराता है कि आपने अभी इतना पैसा निकाला तो मेसेज को रखिये हो मैसेज व डिलीट मंट कीजे और वो ATM जीस भी बैंक से लिंक है यानि हरेक लिएक एक किसी और आप चाहते हैं कि वो पैसे को exchange करें बदल लें मगर मान लेड़ेंक वाले आपसे exchange नहीं नहीं कर सकते हैं या नहीं कर रहे हैं तो आप क्या हो सकता है अगर बैंक वाले आपो मना कर देते हैं exchange करने से तो आप bank का भी complaintár biai में कर सकते हैं और ऐसे cases में 10 freely टक का जूर माना बैंकों भी हो सकता है, तो अगर आपको मना करता है कोई, तो अगर जुरुत पुड़े तो उसका कुछ इविडेंस या प्रोप लेके रख लिजे, ताकि आप बैंक के उपर भी RBI में जाके उसका क्लेंप कर पाईएगा, और नहीं तो अगर आप इतना ही बताते हैं बैंक व करते हैं, मगर यह जो रास्ता है, अगर आपको भी किसी दिन बैंक में पुराना फटा नोट मिल जाए, या आपके किसी जान पहचान को मिल जाए, तो यह तरीका प्रोसेस फॉलो किजिए, जिसके ज़िए आपको भी नोट बहुत ही आसानी से बदला जा सकता है, और अगर बैंक मना करें, तो बैंक वाले को बताए कि RBI का क्या प्रोबिजन है, दस जार उपए तक का फाइन हो सकता है, वो अगर दे दे आपको नोट में कि नहीं बदल सकता, तो फिर तो आपका बात ही बन जाएगा दोस्तों, तो यह तरीका है, एटियम से, अगर आपके पास कट प्राना नोट निकलता है, चेंज करने का, ऐसे ही हम बैंकिंग के छेतर में और गौर्रमेंट के छेतर में, या ऐसी कुछ इंफर्मेशन जो पब्लिक के लिए है, अब के लिए है, बिजनेस के साथ-साथ ऐसे चीज़ों को भी लाते रहेंगे, ताकि आपको इंफर्मेशन मिलते रहें कि कौन से सिचुएशन में क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और आपको एक जिक्ट पता हो, आप वही इस वीडियो को आपस में, अगर कोई बैंकिंग से रिलिडेट ऐसे प्राब्लम में आता है, तो उसको ये सेयर कीजिए, ताकि वो भी देखके ये ज आसकार.